हेलो दोस्तों, मैं ओम प्रकाश शर्मा अपने चैनल ओम ज्ञान एक्सप्रेस में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इसके पहले वीडियो में हमने जो है शिक्षक केंद्रित शिक्षण विधियों के बारे में विस्तृत चर्चा की थी, जो तीन थी, तीनों की बात कर दी थी। आज हमारा टॉपिक है छात्र केंद्रित शिक्षण विधियाँ। दोस्तों, क्योंकि ये ज़्यादा है, चौदह है, एक वीडियो में पूरा हो नहीं पाएगा, इसलिए हम प्रयास करेंगे दो वीडियो में चौदहों वीडियो को समाप्त कर दें, चौदहों टॉपिक को। और इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वही हम बता रहे हैं, ज़्यादा इसमें नहीं हम बता रहे हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे दूसरे कोई भी इसका फ़ायदा ले सकें। तो दोस्तों, हम आते हैं अपने टॉपिक पर, छात्र केंद्रित शिक्षण विधियाँ। खेल विधि के जनक कौन थे? फ्रॉबेल थे। इसका नाम सबसे सर्वप्रथम किसने दिया था? हेनरी हेनरी कोल्डवेल क्रुक कुक ने दिया था। इसे बिना तनाव के सीखना विधि भी कहा जाता है। जैसा कि आप जानते हैं, अगर खेल खेल में बच्चा सीखेगा तो उसको कोई तनाव भी नहीं होगा और सीख जाएगा। और इसमें बिना आंसुओं के और बिना मुसीबत के भी शिक्षा ग्रहण करना कहा जाता है। जब बच्चा खेल खेल में सीख रहा है क्यों रोएगा, वो अपने मन से खेल रहा है, इसलिए यह बिना आंसुओं और तनाव के भी मुसीबत के अधिगम ग्रहण होता है। इससे जुड़े जो शिक्षा शास्त्री हैं, बहुत बार आता है, फ्रोबेल महोदय हैं, मॉन्टेसरी हैं, पेस्टोलॉजी हैं, पियाजे हैं, हेनरी कोल्डवेल कुक जी हैं। जैसे पूछ लेता है कि खेल विधि से जुड़े कौन से शिक्षा शास्त्री हैं, दे देगा चार नाम, इसमें से कौन है, तो आप जानते रहेंगे। पांच लोग हैं, फ्रॉबेल हैं, मॉन्टेसरी हैं, पेस्टोलॉजी हैं, पियाजे हैं, हेनरी कोल्डवेल कुक जी हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों हम खेल विधि पर आधारित पाठ्य सहगामी क्रिया। तो इसमें जो है दोस्तों टीवी द्वारा अधिगम ग्रहण किया जाता है, छात्र स्वशासन द्वारा सीखता है, शैक्षिक पर्यटन द्वारा सीखता है, और उसके बाद स्काउटिंग के द्वारा सीखता है, रेडियो के द्वारा सीखता है। खेल विधि के सिद्धांत कौन कौन से हैं अगर दोस्तों हम बात करते हैं तो हेनरी वेल कुक टीपी नन के अनुसार शिक्षण की परंपरागत विधि को नई दिशा प्रदान की जाए, इनका कम मानना है, और शिक्षण विधि को लचीला बनाया जाए कहते हैं। और उसके बाद दोस्तों टीपी नन महोदय कहते हैं बालकों के अनुसार अधिगम कराया जाए, जिस प्रकार के बालक हों उसी प्रकार से अधिगम कराया जाए। अगर पढ़ने में तेज है तो तेज अधिगम होना चाहिए, इस प्रकार का अधिगम होना चाहिए। फिर दूसरी विधि हमारी आती है प्रश्नोत्तर विधि के बारे में, जिसे हम तर्क विधि और सुकराती विधि के नाम से भी जानते हैं। इसके जनक कौन थे? सुकरात महोदय जी थे। प्रश्नोत्तर विधि के जनक सुकरात महोदय जी हैं। यह विधि माध्यमिक कक्षाओं के लिए उपयोगी होता है, प्राथमिक कक्षाओं के लिए उपयोगी नहीं होता है। छात्रों को क्रियाशील, छात्र जो होते हैं क्रियाशील रहते हैं, इस इनको पुनर्बलन पे बल दिया जाता है। प्रश्नों का वितरण जो होता है कक्षा में समान रूप से होना चाहिए, ये नहीं कि एक छात्र से एक क्वेश्चन पूछो, किसी छात्र से कुछ ना पूछो, इसलिए प्रश्नों का वितरण समान रूप से होना चाहिए।
प्रश्नों का क्रम तार्किक होना चाहिए। तार्किक मतलब पहले आसान क्वेश्चन होने चाहिए और फिर कठिन क्वेश्चन होने चाहिए। फिर दोस्तों हम बात करते हैं शैक्षिक पर्यटन विधि, जिसे हम भ्रमण विधि भी कहते हैं। इसके जो जनक थे वो हैं रैन महोदय जो हैं। इसके जनक कौन है? रैन महोदय जी हैं। दोस्तों फिर हम बात करते हैं इसमें सहायक सामग्री। सबसे पहले इसमें शैक्षिक पर्यटन विधि में क्या क्या हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। सहायक सामग्री होनी चाहिए, पाठ सहगामी क्रिया होनी चाहिए, मतलब जो कार्य कराया जाना है, जहाँ पर हमें ले जा रहे हैं बच्चे को, उसके बारे में कुछ हम बता देते हैं तो उसके विषय में वो जानकारी कलेक्ट किए रहते हैं। और हमें जो है एक कॉपी लिए रहना चाहिए, पेन लिए रहना चाहिए, बच्चों को देना चाहिए, जिससे जो है वो कोई भी चीज़ जो है जो शैक्षिक पर्यटन में देख रहे हैं उसको लिखें जो उन्हें अच्छा लगे। फिर कम से कम 20-25 दिन पहले उन्हें बता देना चाहिए। अगर हम शैक्षिक पर्यटन पर कहीं ले जा रहे हैं तो उन्हें 20-25 दिन पहले जो है बता देना चाहिए कि हमें आपको हम इस स्थान पे ले जा रहे हैं, जिससे उस क्षेत्र के विषय में वो कुछ ना कुछ जानकारी जो है कलेक्ट करते रहें। तो अब आता है विश्लेषण विधि की बात हम करते हैं। विश्लेषण विधि क्या है दोस्तों? यह जो है चिंतन स्तर पर आधारित होता है। ये चिंतन स्तर पर आधारित होता है। तर्क शक्ति का विकास होता है इसमें, इसमें तर्क शक्ति का विकास होता है। इसमें बालक जो है क्या, क्यों, कैसे आदि को खोजता है। जैसे अगर हम बालक को कुछ पढ़ा रहे हैं तो वो जरूर पूछेगा कैसे ये हुआ, ये सारी चीजें इसमें पूछा जाएगा। ये मनोवैज्ञानिक विधि है। विश्लेषण विधि क्या है? मनोवैज्ञानिक विधि है। ये करके सीखने पर आधारित है दोस्तों, ये करके सीखने पर आधारित है। और प्रत्येक विषय का अध्ययन संभव नहीं। जो विश्लेषण विधि है इसके माध्यम से हम प्रत्येक विषय की विषय को नहीं सीख सकते हैं विश्लेषण विधि के द्वारा। समय और शक्ति अधिक लगता है। विश्लेषण विधि में समय और शक्ति अधिक लगता है, क्योंकि आप जानते हैं जब बालक पूछेगा कोई चीज़ हम पढ़ा रहे हैं क्लास में, वो पूछेगा ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, हम उसी में पड़े रह जाएंगे और बालक जो है समय इसमें ज़्यादा लगेगा, शक्ति अधिक लगेगी और कोर्स भी पूरा होने की कम संभावना है। फिर अध्यापक इस विधि का प्रयोग करने में, मतलब प्रत्येक अध्यापक, जितने भी अध्यापक हैं, इस विधि को प्रयोग करने में ज़्यादातर असफल रहते हैं। तो दोस्तों हम बात करते हैं आगमन विधि की। आगमन विधि दोस्तों क्या है? आगमन विधि के जनक कौन है? पेस्टोलॉजी जी हैं। इसको सर्वप्रथम इसका नाम कौन दिया था? बेकन एक मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने दिया था। पहले इसमें क्या होता है, हम उदाहरण की तरफ, पहले हम उदाहरण बताएंगे बालकों को, उसके बाद जो है दोस्तों हम इसमें बताएंगे नियम। जैसे जैसे हम बालक से कह दिए कि देखिए ये जो है एक गेंद है, अगर हम इसे ऊपर फेंकेंगे तो ये नीचे आएगा। फिर हम दूसरे बालक हैं, चाबी है, ऊपर फेंके नीचे आएगा। अगर हम पेन ऊपर फेंक रहे हैं तो नीचे आएगा। तो उसके बाद हम बताएंगे कि ये गुरुत्वाकर्षण के नियम पर कार्य कर रहा है। तो पहले हमने उदाहरण दिया, अगर चाबी फेंक रहे हैं तो नीचे आएगा, तब हम बता रहे हैं किस नियम पर कार्य कर रहा है, ये गुरुत्वाकर्षण के नियम पर कार्य कर रहा है। तो छात्र इसको करके सीख रहे हैं, फेंक के सीख रहे हैं। तो ये क्या है, और ये जो है अपसारी है, मतलब पहले जो है सारे उदाहरण से जो है एक ही निष्कर्ष पर आएंगे, चाहे चाबी फेंकेगा, चाहे पेन फेंकेगा, चाहे ईंट फेंकेगा, चाहे जो फेंकेगा बालक, वो एक निष्कर्ष पे आएगा, आके अंत में वो नीचे गिरेगी। तो इसलिए यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण का नियम लग रहा है। तो ये नियम पहले उदाहरण जाना, उसके बाद जो है निष्कर्ष। अब देखिए उदाहरण से शुरू करते हैं हम, निष्कर्ष पर आके खत्म करते हैं किसी चीज को। उदाहरण को देकर बच्चों से निष्कर्ष निकलवाते हैं। हम बच्चों को कोई उदाहरण देंगे और उनसे जो है निष्कर्ष निकलवाएंगे। बच्चों को हम चाबी दे दिए, कहीं ऊपर फेंको, तो फेंकेंगे, कहेंगे सर ये तो नीचे आ रहा है, नीचे गिर रहा है, तो उनको हम बताएंगे कि गुरुत्वाकर्षण के नियम पर कार्य कर रहा है। फिर यह जो है प्राथमिक कक्षा के लिए उपयोगी होता है, छोटे बच्चों के लिए उपयोगी होता है। बहुकेंद्रीय ज्ञानेंद्रिय क्षमता का विकास होता है। इसमें बा-, बालक जो है फेंक रहा है, समझ रहा है, उसका जो है बहुज्ञानेंद्रिय क्षमता का उसमें विकास होता है। और उसके बाद ज्ञात से अज्ञात की ओर जो शिक्षण सूत्र है इसी विधि पर आधारित है। स्थूल से सूक्ष्म, मतलब पहले जो बालक जान रहा है हम उसको बताएंगे, फिर जो नहीं जान रहा है उसके बारे में जाना है। उदाहरण देंगे, हम जान रहा है वो, और जैसे कोई चीज़ जो फेंक रहा है नीचे आ रहा है, पहले से ही जान रहा है, और अब हम उसको बताएंगे कि ये क्यों नीचे आ रहा है। तो वो जो चीज़ नहीं जान रहा है हम उसको बता रहे हैं। उस स्थूल से सूक्ष्म की ओर पहले जो चीज़ दिखाई दे रही है हम उसके बारे में बताएंगे, फिर जो नहीं उसके अंदर दिखाई दे रहा है हम उसके, उसको बताएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं हम निगमन विधि की, हम बात करते हैं निगमन विधि की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। यह जो है इसके जनक अरस्तु महोदय जी हैं, अरस्तु महोदय जी। निग-, नियम से उदाहरण की ओर, मतलब इसमें पहले हम नियम बताएंगे फिर उदाहरण बताएंगे। जैसे हम बता दिए <clears throat> बच्चों, कोई चीज जो है पृथ्वी अपनी तरफ खींचती है, अगर हम ऊपर फेंकते हैं तो पृथ्वी अपनी तरफ खींचती है, यह गुरुत्वाकर्षण के नियम पर कार्य करता है। <clears throat> क्रिया प्रतिक्रिया के अगर हम बता देते हैं न्यूटन के, कोई चीज़ हम ऊपर फेंक रहे हैं और नीचे फेंक खींचेगी, तो जैसे कि हम ये जान रहे हैं उनको हम पहले नियम दे दिए ना, उसके बाद हम उनको उदाहरण देंगे। तो ये नियम से उदाहरण की ओर चलता है। बच्चे नियम का सत्यापन करते हैं। जो हम नियम बता दिए, जैसे हम बता दिए कि गुरुत्वाकर्षण का नियम है, अगर हम कोई चीज़ ऊपर फेंकते हैं तो वो पृथ्वी अपनी तरफ खींचती है, तो बच्चे उस नियम का सत्यापन करेंगे, कोई चीज़ फेंक के देखेंगे। तो ये जो है नियम, बच्चे नियम का सत्यापन अपने आप से करते हैं।
सामान्य से विशिष्ट की ओर, यह जो है सामान्य चीजें से विशिष्ट की ओर जाता है। सिद्धांत से उदाहरण, पहले सिद्धांत हम उनको बताएंगे फिर उदाहरण की ओर जाएंगे। यह जो है मेमोरी लेवल का शिक्षण कराता है, ये जो है मेमोरी लेवल का शिक्षण कराता है। फिर अब आता है समस्या समाधान विधि, हमारी सातवीं विधि समस्या समाधान विधि। इसके जनक कौन है? संसले ज्ञान जॉन डीवी महोदय जी हैं, जॉन डीवी महोदय जी हैं, जॉन डीवी महोदय जी हैं। तो हम इसको बताते हैं, बालक की किसी प्रकार की इस समस्या, चाहे वह शारीरिक हो चाहे आर्थिक हो चाहे जिस प्रकार की समस्या हो, इसके अंतर्गत आ जाती है। जैसे मान लीजिए कोई बालक है, बहुत गरीब है, अब दूसरे दिन वो क्लास में आया, कहा सर हम पढ़ने में असमर्थ हैं, क्लास में नहीं आया, तो अध्यापक बताया कि हमें आर्थिक कमी है, हम पैसा नहीं पा रहे हैं, हम इसलिए नहीं आ रहे हैं। तो दोनों लोग छात्र और ये मिल के एक निष्कर्ष निकालेंगे, समस्या समाधान करने के लिए एक निष्कर्ष निकालेंगे और जो है फिर बाद में पहुंचेंगे कि नहीं आओ, तब अध्यापक जी कहे कि आप आओ हम पैसा देंगे, आप जो खर्चा आप पढ़ाई करिए। तो ये जो है बच्चे के साथ मिलकर समस्या का समाधान किया था, बच्चों के साथ मिलकर समस्या का समाधान कर लिया, दोनों लोग मिलके कहे आप आइए पढ़िए हम पैसा देंगे, तो समस्या का समाधान उसके हो गया। फिर बच्चों में अब उसके बाद अगर हम एक बार उसकी समस्या का समाधान कर देते हैं तो बालक जो है खुद से समस्या समाधान करना सीख जाता है। फिर चिंतन स्तर पर अधिगम होता है इसमें। इसके जो पद होते हैं, सबसे पहला है, अगर कोई चीज़ हम बता रहे हैं पहले समस्या तो हमें पता होना चाहिए, समस्या का चयन करेंगे किस लिए बालक नहीं आ रहा है, फिर समस्या का प्रस्तुतिकरण होगा, फिर बालक बताएगा समस्या कैसी है, क्यों नहीं आ रहे हो, पूरा उसका प्रस्तुतिकरण होगा। फिर उपकल्पनाओं का निर्माण होगा, फिर बालक और छात्र जो है मिल के जो है मतलब शिक्षक और छात्र जो है मिलकर उसका जो है कल्पना करेंगे, ये करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, दोनों चीज़ मिल जाएगी। उसके बाद प्रदत्त संग्रह का सत्यापन, फिर उस जो है जो उन्होंने कल्पना किया, एक कल्पना पे सत्यापन होगा कि नहीं ऐसे ही होना चाहिए, फिर जो है निष्कर्ष पे आ जाएंगे कि नहीं यही कार्य जो है होना चाहिए, निष्कर्ष निकल आएगा। फिर करके सीखने पर इसमें बल दिया जाता है, तर्क शक्ति बढ़ती है, अच्छी आदतों का विकास होता है। ये हमारा जो दोस्तों था सात हम शिक्षण सूत्र बता दिए हैं। इसके बाद हम फिर आपके सामने लेकर आएंगे जो शिक्षण सूत्र बाकी हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करें।